आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है an alkene A C sixteen H sixteen on ozonolysis gives only one product B. ठीक है, सिर्फ और सिर्फ आपका एक ही प्रोडक्ट दे रहा है, ये हमको देखना है। ठीक है, C eight H eight O compound, ठीक है, B on reaction with N H two H followed by reaction with H two S O four heat gives N methyl benzamide, the compound A is. ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपका ए जो है वो आपका क्या है, सी सिक्सटीन एच सिक्सटीन है। ठीक है, सो जहाँ से भी आपका ये कंपाउंड जो है ozonolysis करने पर जो है, तो ये जो है जहाँ पर भी एल्कीन होगा, तो एल्कीन का मतलब जहाँ पर सी सी डबल बॉन्ड होगा वहाँ पर ये क्लीव करेगा और डबल बॉन्ड लगा के ये जो है ये आपका प्रोडक्ट देगा। ठीक है, एक प्रोडक्ट इधर एक प्रोडक्ट इधर, लेकिन यहाँ बोला गया ओनली वन प्रोडक्ट, इसका मतलब ये हो गया सिमेट्रिकल एल्कीन होगा। ये क्या होगा, सिमेट्रिकल एल्कीन होगा, सिमेट्रिकल एल्कीन। ठीक है, तो जहाँ डबल बॉन्ड होगा इस तरफ का भी वही पार्ट होगा जितना आपका उधर होगा। ठीक है, सो वो आपको बताना है। ठीक, तो ये सिमेट्रिकल एल्कीन होगी। ठीक है, और यहाँ पर जो है ये आपका एन methyl benzamide दे रहा है। ठीक है, तो एन methyl benzamide जो है ये आपका सिर्फ और सिर्फ एसिटोफिनोन से रिएक्शन करने के बाद ही देगा। ठीक है, एन एच टू एच, तो एसिटोफिनोन जो है ये आपके इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर जो है मैं एसिटोफिनोन जो है ये आपका सी डबल बॉन्ड हो, ये सी एच थ्री और इधर बेंजीन रिंग। इसकी रिएक्शन अगर हम लोग N H two O S से कराते हैं, ठीक है, मैं पूरी मैक्रो लिख रहा हूँ, तो N H two O S से कराने पर हमको क्या मिलेगा, यहाँ पर जो है ये इस तरीके से मिल जाएगा। ये आपकी जो है बेंजीन रिंग है, ध्यान रखना, फेनिल रिंग, और यहाँ पर जो है ये सी डबल बॉन्ड एन ये आ जाएगा ओ एच और यहाँ पर आपका सी एच थ्री। ठीक है, सो एच प्लस से रिएक्शन होगी, सो ये क्या बना लेगा आपका, ऑक्सीजन पर है लोन पेयर, सो ये क्या करेंगे, it will attack on proton. ठीक है, और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़्यादा होगी तो ऑक्सीजन जो है प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा, और यहाँ पर जो बना लेगा, ये पहले से बना हुआ सी डबल बॉन्ड एन और ओ एच टू प्लस, ठीक है, ये बन जाएगा, और यहाँ पर लगा हुआ है आपका सी एच थ्री। ठीक है, अब होगा क्या कि जो है आ, आपका इस नाइट्रोजन पर है लोन पेयर, ठीक है, ये इधर आएगा तो आपका जो है यहाँ से जो है माइग्रेशन होगा। ठीक है, सो हमको बनाना क्या है, एन methyl benzamide. ठीक है, सो यहाँ से जो है ये मिथाइल शिफ्ट होगा इधर, ठीक है, और ओ एच टू प्लस जो है ये इधर बॉन्ड टूटेगा तो वाटर मॉलिक्यूल के रूप में बाहर निकल जाएंगे। तो यहाँ पर जो है ये आपका इस तरीके से हुआ, सो ये आपका आ जाएगा यहाँ पर आपका जो है बेंजीन रिंग लगी हुई है, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये कार्बन, यहाँ ट्रिपल बॉन्ड एन और इस नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पर सी एच थ्री, ठीक है। अब क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल जो है ये अटैक करेगा। वाटर मॉलिक्यूल जो है ये कहाँ पर अटैक करेगा, ये आपका इधर पर अटैक करेगा और ये जो बॉन्ड है ये आपका टूट जाएगा। So it will form like this और यहाँ से प्रोटॉन भी रिमूव कर देगा, तो ये जो है ये आपका इस तरीके से बन जाएगा। यहाँ बेंजीन रिंग और यहाँ सी ओ एच और यहाँ डबल बॉन्ड एन और ये आपका सी एच थ्री, ठीक है। तो ये था, ये आपका क्या है, इनॉल फॉर्म है, तो कीटो फॉर्म बनेगा और कीटो फॉर्म में जो है ये आपका इस तरीके से बन जाएगा। और यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और ये जो है ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर N H C H three, ठीक है। This is the N methyl benzamide, ठीक है। सो एन methyl benzamide जो है ये बना रहा है, तो हमारा जो है ये आपका इस तरीके से क्या है, एसिटोफिनोन आपका आया। तो ये आपका ग्रुप जो है दोनों तरफ लगा होगा, तो ए का स्ट्रक्चर जो है पॉसिबल हो सकता है, वो मैं बनाने जा रहा हूँ, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका, आ, ये वाला ग्रुप जो है ये दोनों तरफ लगा होगा, तो ये आपका इधर हो जाएगा, आ, ये बेंजीन रिंग और ये सी और ये सी एच थ्री इतना लगा होगा आपका। जब हम यहाँ पर एल्कीन पर ozonolysis करते थे तो यहाँ पर क्लिप करके ये डबल बॉन्डो लगा देते थे, ठीक है। तो आप यहाँ क्ली जहाँ पर आपका डबल बॉन्डो लगा होगा वहाँ पर आप जो है आ, उसको उल्टा चलिए, मतलब यहाँ पर जो है डबल बॉन्ड लगा दीजिए, ये आपका डबल बॉन्ड, ये इधर इसी तरीके से सिमेट्रिकल है तो आपका जो है ये इसी तरीके से इधर भी आ जाएगा, ठीक है। सो ए का जो स्ट्रक्चर है वो आपका ये हो जाएगा सी, आ, ये क्या सी सिक्सटीन एच सिक्सटीन, ठीक है। अगर हम इसका ozonolysis कराते हैं, ठीक है, O three in presence of a zinc H two O ozonolysis कराएंगे तो क्या मिलेगा, एसिटोफिनोन मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखना। और एसिटोफिनोन जो है मैंने बना चुका है, ये जो है बेंजीन रिंग है और ये जो है ये आपका सी डबल बॉन्ड ओ और ये सी एच थ्री, ठीक है। This is the acetophenone. ये आपके टू मोल्स मिलेंगे, ठीक है। सो आपका एक ही प्रोडक्ट मिल रहा है, ठीक। तो ए का जो स्ट्रक्चर है वो आपका इस तरीके से आया है, मैंने यहाँ पर बना दिया है, ठीक है। So this is the A, और ऐसा ए जो है हमारा सी सिक्सटीन एच सिक्सटीन जो है ऑप्शन नंबर टू में है, तो ऑप्शन टू जो है इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सो सेकेंड इज करेक्ट, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।